हेलो दोस्तों, मैं हूं केशव और आज मैं आपके लिए लाया हूं जो JVVNL IA का Syllabus है उसका पार्ट टू, जिसका 40% weightage है। तो उसका डिटेल में डिस्कशन करेंगे कि आपको किस तरह उसकी पढ़ाई करनी है। जब मैंने 2018 में उसका पेपर दिया था तो उसमें कुछ चीज़ें मुझे काफ़ी टफ लगी थी, जैसे एक तो Mathematics का सेक्शन, ठीक है, तो वो मैं बताऊंगा आपको कि मैथ आपको कैसे पढ़नी है। मैथ सेक्शन में क्लास ट्वेल्थ तक की मैथ आती है, उसमें डिफरेंशिएशन के क्वेश्चन भी आए थे, इंटीग्रेशन के क्वेश्चन भी थे, मतलब समाकलन और अवकलन, ठीक है, डिफरेंशिएशन अवकलन को बोलते हैं और इंटीग्रेशन समाकलन को, और आव्यूह यानी मैट्रिक्स। तो इन तीनों के सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आए थे क्लास ट्वेल्थ की मैथ से, और काफ़ी सारे क्वेश्चन थे, सात आठ क्वेश्चन थे अराउंड, जहाँ तक मुझे याद है। तो मैं ये बताऊंगा कि आपको इन सब की प्रैक्टिस कैसे करनी है, इसके अलावा जो अदर पार्ट्स हैं उन सबको कैसे पढ़ना है, हिंदी ग्रामर, इंग्लिश ग्रामर, ये सब कैसे पढ़ना है। तो मैं आज उसका डिटेल में आपको एक एक चीज़, एक एक पॉइंट क्लियर करके बताऊंगा कि आपको किस तरह तैयारी करनी है। और आप एक चीज़ का ध्यान रखिए, जो इन्फॉर्मेटिक असिस्टेंट है, ग्यारह सीटें जनरल की केवल, तो आप नॉन टीएसपी एरिया से तो केवल ग्यारह सीटों के लिए फाइट करेंगे। लगभग एक लाख बच्चे फॉर्म भरे होंगे इस साल, जहाँ तक मुझे आइडिया एक लाख ने तो भरा ही होगा, ठीक है। अब ग्यारह सीट है, एक लाख बच्चे एग्जाम देंगे जनरल के। अगर जनरल के पचास हज़ार भी हुए तो आप देख लो अनुमान, आईएएस से भी टफ लेवल होने वाला है इस बार। तो आईएएस में भी इतना ज़्यादा नहीं होता टफनेस, सीट इतनी कम है इस बार। तो अब हमें <clears throat> किस तरह से एग्जाम को पास करना है, तो उसका एक तरीका ये है कि आप सेक्शन टू है ना, जो पार्ट टू है, चालीस परसेंट जिसका weightage है, उसको इतने अच्छे तरीके से करो कि कम से कम है ना अस्सी में से, जो अस्सी नंबर का होगा वो, उसमें से आपको कम से कम सत्तर नंबर तो आपको मिले ही मिले, ठीक है। अगर आप सत्तर पे पहुंच गए ना उसमें, और इसमें अगर आप तीस प्रतिशत इसके पचास परसेंट भी लिया है, मतलब साठ भी लिया इधर से, तो सात और छः तेरह, एक सौ तीस नंबर पे आप पहुंच जाओगे। एक सौ तीस नंबर मेरे हिसाब से इस बार कट ऑफ रह सकती है, लेकिन सीटें बहुत कम है तो हो सकता है एक सौ चालीस तक भी चली जाए, इसकी भी संभावना है। तो सीटें कम है, कट ऑफ ज़्यादा जा सकती है। और हम अब बात करने वाले हैं इन्फॉर्मेटिक असिस्टेंट के Syllabus के बारे में, तो ठीक है, शुरू करते हैं। ठीक है, तो फेज़ वन की मैं बात कर चुका हूँ, आप मेरा अर्लियर वाला वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। फेज़ टू में आते हैं अब। देखिए फेज़ टू का दो टॉपिक आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है, ये भी मैथ से रिलेटेड है। एक तो है डेटा सफिशिएंसी और डेटा इंटरप्रिटेशन, ठीक है। डेटा इंटरप्रिटेशन का मतलब होता है, उसमें सवाल आएंगे पाई चार्ट वाले, पाई चार्ट वाले जैसे दो पाई चार्ट दे दिए, ठीक है, बोल दिया कि यार ये दो हज़ार छह की जनसंख्या है और ये दो हज़ार नौ की जनसंख्या है, इनमें इतना इतना अंतर हो गया, महिलाओं की संख्या इतनी थी दो हज़ार नौ में इतनी हो गई, बच्चों की इतनी हो गई, पुरुषों की इतनी हो गई, वृद्धों की इतनी हो गई, ठीक है। अब उनमें पूछेगा कि कितना परसेंटेज बढ़ गया, कितना परसेंटेज लॉस हो गया, कौन कितना कम हुआ, जन्म दर, मृत्यु दर, इस तरह के बहुत से प्रश्न पूछ सकते हैं। तो देखिए इस बार आईबीपीएस जो संस्था है ना, वो हमारा एग्जाम कंडक्ट कराएगी, ठीक है। तो आईबीपीएस के सबसे फेवरेट टॉपिक होता है एक तो डेटा सफिशिएंसी, डेटा इंटरप्रिटेशन। ये बैंकिंग के एग्जाम, ये बैंक्स के एग्जाम ऑर्गेनाइज कराती है आईबीपीएस संस्था, तो इस बार वो ही ले रही है। तो उसके जो फेवरेट टॉपिक्स है ना, वो तो हमें बहुत अच्छे से करके जाने हैं। तैयारी इस तरह से स्मार्ट तरीके से करनी है यार, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी और कम मेहनत में ही हमें ना अच्छे रिजल्ट्स लाने हैं, इस तरह हमें तैयारी करनी है। तो वो टॉपिक पढ़ो जो भाई वो संस्था सबसे ज़्यादा पूछती है। तो भाई उस संस्था का रिकॉर्ड ये है भैया, डेटा सफिशिएंसी बहुत पूछती है, डेटा इंटरप्रिटेशन बहुत पूछती है। देखो इसलिए Syllabus में ये देखो आप, ये देखने को मिल रहा है, वो यही पूछेगी ज़्यादा। तो इसमें से डेटा सफिशिएंसी, मैंने डेटा सफिशिएंसी में क्या होता है, दो स्टेटमेंट, एक कोई क्वेश्चन दे देगा कि भाई सपोज एक खंबा है जो 100 मीटर का है, ठीक है, और उसका वजन इतना इतना है, ठीक है, फिर नीचे दो कथन दे देगा, ठीक है, दस खंबे सपोज 100 मीटर के इतने इतने, नीचे एक कथन दे देगा, नीचे दो दो कथन दे देगा। अब वो पूछेगा क्या कथन एक और कथन दो, हम दोनों के मदद से इस प्रश्न को सॉल्व करेंगे या एक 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 कथन से ही प्रश्न सॉल्व हो जाएगा या दोनों कथनों से ही नहीं होगा, ठीक है। मैं इनका एग्जाम्पल भी अभी आपको बताऊंगा, ठीक है, मैं आपको इनका एग्जाम्पल बताता हूँ, ठीक है। तो मैंने अभी ये खोल लिया है, ये है भाई डेटा सफिशिएंसी का सवाल, ठीक है, मैंने एक किसी वेबसाइट पे ओपन कर लिया है। समान भार के दस खंभों का वजन क्या होगा, प्रत्येक खंभे के भार का एक चौथाई भाग पाँच किलो है। दूसरा स्टेटमेंट है तीन खंभों का कुल भार दो खंभों के कुल भार से बीस किलो अधिक है, ठीक है। अब ये पूछ रहा है भाई यदि कथन एक सही है, कथन एक का डाटा पर्याप्त है, कथन दो का पर्याप्त है, दोनों में से किसी एक का चल जाएगा, ठीक है, दोनों का ही, दोनों का यूज करना, दोनों का ही पर्याप्त नहीं है, और मतलब यदि कथन है तो डाटा मिलाकर प्रश्न का उत्तर देने में आवश्यक, ठीक है। ये तो अब आप, आपको इसको उत्तर देना है, तो आप यहाँ आसानी से देख सकते हो कि यार दस खंभों का वजन क्या होगा, प्रत्येक खंभे का भार दे रखा है तो भाई इस खम दस खंभों का वजन निकल जाएगा, और यहाँ पे तीन खंभों का भार दे रखा है और दो खंभों के साथ कंपैरिजन कर सका है, तो दोनों से, ये दोनों ही कथन सही है, दोनों से निकल सकता है उत्तर, तो इसका आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह के प्रश्न आते हैं। ये हो गए डेटा सफिशिएंसी के, ठीक है, डेटा पर्याप्त है या नहीं है उसके प्रश्न, ठीक है। अब डेटा इंटरप्रिटेशन के प्रश्न दिखा देता हूँ मैं आपको। इस तरह के प्रश्न आते हैं, ये पाई चार्ट दे देंगे, ठीक है, पाई चार्ट में कंपैरिजन करवाना है आपको, ठीक है, ये पंद्रह परसेंट पाँच परसेंट। अब वो पूछ लेगा एक, देखो पहला वाला चार्ट है उन्नीस सौ निन्यानवे का है, दूसरा वाला दो हज़ार का है, ठीक है, मार्केट साइज बता रखी है। अब वो पूछेगा भाई सेल्स कितनी बढ़ी दो साल में, कितने परसेंटेज ग्रोथ हुई, कितने ग्रोथ कम हुई है, डिफरेंस बताओ, किसका फिगर कितना बढ़ा, किसका फिगर कितना कम हुआ, तो इस तरह के प्रश्न पूछेंगे। अब यहाँ जनसंख्या पूछ, जनसंख्या वाले चार्ट आ जाते हैं कई बार, कई बार आपको आ जाएगा विद्यार्थियों वाले चार्ट आ जाएंगे, विद्यार्थियों को औसत वगैरह ये सब। तो यहाँ पे देखो आपको क्या क्या पढ़ना है, यहाँ पे आपको पढ़ना पड़ेगा एवरेज, एक तो बहुत अच्छे से पढ़ के जाना, एवरेज, प्रॉफिट एंड लॉस के आपको पता होना चाहिए किस तरह प्रॉफिट एंड लॉस निकालते हैं, आपको पता होना चाहिए परसेंटेज निकालना सबसे इंपॉर्टेंट चीज, परसेंटेज आपको निकालना आना चाहिए कि अगर सपोज एक साल 2000 है फिर 2001 है तो दोनों में परसेंटेज डिफरेंस कितना हो, इस तरह के प्रश्न पूछते हैं, ठीक है। तो ये हमारे प्रश्न किसके हो गए, ये हो गए डेटा इंटरप्रिटेशन, ठीक है। इसके बाद हमारे हम चलते हैं दूसरे टॉपिक्स पे, ठीक है। ये पार्ट बी हो गया और इसके पांच सेक्शन दे रखे हैं, आप देख लीजिए। वो जो मैंने बताया अभी वो भी मैथ इसी के पार्ट है, एक तरह से आप समझ लो मैथ के ही पार्ट है वो, पर वो दे ऊपर रखा है उन्होंने, ठीक है।
रीजनिंग एंड Mental Ability, ठीक है। अब हम डिटेल में आते हैं भाई, इसमें क्या क्या है। रीजनिंग एंड Mental Ability में क्या क्या दे रखा है भाई, दे रखा है एनालिटिकल रीजनिंग, ठीक है। इसमें आप सिंपल आप देख लेना, आ, कोई सी बुक लिया ना, आर एस अग्रवाल वगैरह इस सब की, वहाँ पे आपको सीधा सीधा टॉपिक दिख जाएंगे। नंबर सीरीज भाई एक दो चार, फिर क्या आएगा भाई, तो उसके बाद आठ आ जाएगा, इस तरह के प्रश्न आएंगे। Letter series A A A A B B B B C C C C, इस तरह के प्रश्न। फिर वो स्पेस स्पेस देके पूछता है भाई आगे क्या आएगा, ठीक है। कोडिंग डिकोडिंग के सेम क्वेश्चन आप देख लेना। शेप्स एंड मिरर इमेज, यार ये कोई बाल्टी का चिन्ह दे देगा, कोई कुछ इस तरह मिरर दे देगा, इस तरह के, फिर उसका मिरर इमेज क्या बनेगा, ठीक है, इस तरह के प्रश्न। क्लॉक में भाई आ, मिनट की सुई कितना चलती है एक दिन में, आ, घंटे की सुई कितना चलती है, इस तरह के प्रश्न आते हैं, ठीक है। तो ये तो है ना, रीजनिंग तो नॉर्मल है, आप आराम से पाँच दिन के अंदर रीजनिंग की बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हो। पाँच दिन के अंदर तो आप पूरी रीजनिंग खत्म कर दोगे, इतनी आसान है, कोई दिक्कत नहीं है, रीजनिंग आराम से हो जाएगी। अब जो समस्या की बात होती है ना, वो होती है भाई सेकंड सेक्शन। ये है ना, इससे टफ कुछ नहीं है। इस पूरे सेक्शन में सबसे ज़्यादा कोई टफ बच्चे फंसते हैं ना, इसमें फंसते हैं। क्यों? क्योंकि भाई ट्वेल्थ क्लास की मैथ यार किसने पढ़ी नहीं होती, पढ़ी होती भूल जाते हैं। अब कईयों ने तो क्या है यार, सपोज मैथ लिया ही नहीं होता, कुछ और ले लेते हैं, ठीक है। और मैथ अब यार जो ट्वेल्थ क्लास की मैथ होती है वो टफ भी होती है ना, ईजी नहीं होती इतनी जितनी ये होती है। टेंथ क्लास तक ही तो क्या है, प्रॉफिट लॉस है तो सब सीख जाते हैं हम, ये हम सीखना मुश्किल हो जाता है, भूल जाते हैं। अब दस साल हो गए मुझे पढ़े हुए यार मैथ, ट्वेल्थ क्लास तो दस साल पहले पास करी थी, ठीक है। तो <clears throat> अब इन इस तरह के प्रश्नों को कैसे हल करना है, ठीक है। तो इसका सबसे सही तरीका है भाई राजस्थान बोर्ड की किताबें उठाओ, और जितने भी है ना, इसमें तीन टॉपिक सबसे इंपॉर्टेंट है ट्वेल्थ क्लास के Mathematics में। एक तो आता है मैट्रिक्स, लिख लो आप चाहे मैट्रिक्स, मैं आपको टाइप कर देता हूँ, ठीक है, कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक तो आपके टॉपिक इंपॉर्टेंट है मैट्रिक्स, ठीक है, मैट्रिक्स हो गया। एक होता है आपका डिफरेंशिएशन, ठीक है, एक होता है आपका इंटीग्रेशन, ठीक है, इसकी स्पेलिंग सही कर लेना, ठीक है। मैट्रिक्स हो गया, मैट्रिक्स मतलब आव्यूह, आव्यूह बोलते हैं इसको हिंदी में। डिफरेंशिएशन इसको क्या बोलते हैं भाई, इसको अवकलन बोलते हैं, इंटीग्रेशन को बोलते हैं समाकलन, ठीक है। तो यार ये टॉपिक है ना तीनों, ये आप लिख लो चाहे तो, है ना, ये टॉपिक है ना जान है क्लास ट्वेल्थ की, इसमें से आपको कम से कम है ना आपको छः छः सात क्वेश्चन तो इन तीनों टॉपिक्स के अंदर से ही मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये टॉपिक तो आपको मतलब ये अच्छे से करके जाने हैं, ठीक है। तो क्लास ट्वेल्थ के ये तीन टॉपिक मैंने आपको बता दिए जो जो आपको पढ़ने हैं। और किससे पढ़ने हैं, बुक्स तो भाई आपको राजस्थान बोर्ड की ही फॉलो करनी है।
अब राजस्थान बोर्ड वाले एनसीईआरटी भी यूज़ करते हैं, तो आप एनसीईआरटी भी फॉलो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आपको तरीका पता होना चाहिए। मैथ में तो यार कुछ किसी से भी पढ़ो कोई दिक्कत नहीं है, आपको तरीका आना चाहिए तो आप किसी भी बुक से पढ़ सकते हो। पर मैं ये बोलूँगा आपको राजस्थान बोर्ड की किताबें पढ़ो। राजस्थान बोर्ड के जो एग्जाम्पल दे रखे होते हैं ना उनको अच्छे से करके जाओ। क्लास ट्वेल्थ की जो बुक्स है उनके अंदर जो इन चैप्टर्स के जितने भी एग्जाम्पल है ना सारे करके जाओ, उसमें से ही क्वेश्चन फंस जाएगा। मेरा तो अनुमान यही है कि वहीं से क्वेश्चन आ जाएगा, आपको किसी गाइड को पढ़ने की इन सब की जरूरत नहीं है। और बहुत सी वीडियोज़ यार देख लो मैथ की, ये सब मिल जाएगी आपको यूट्यूब पे सारी, राजस्थान बोर्ड की बनाई हुई है मैट्रिक्स वगैरह, ये सब ये सब ये मान लो आप ये चार पाँच चार दिन के अंदर ये आपका ख़त्म हो जाना चाहिए, ठीक है, अगर आपको बिल्कुल नहीं आता तो। और अगर थोड़ा बहुत भी आता है तो यार दो दिन में है ना ये तीनों टॉपिक खत्म हो जाने चाहिए, ठीक है। इससे ज़्यादा टाइम नहीं लेना आपको, इतना ही टाइम है, ठीक है। फिर रिवीजन के लिए भी टाइम निकालना है, तो ठीक है, मैंने आपको ये मैथ का बता दिया। ओके, सो अब हम आगे चलते हैं। मैथ के बाद भाई General Knowledge है ना। अब यार ये टर्म है ना, ये जो शब्द है ना, ये बड़ा ही विस्तृत है, इसका कोई अंत नहीं है। General Knowledge तो भाई कुछ भी हो सकता है ना। अब और इसमें टॉपिक तो ऐसे दे रखे हैं जैसे कोई आईएएस का एग्जाम ले रहे हैं ना, सब कुछ ही डाल दिया, सब कुछ ही पूछ लेते हैं लोग, ठीक है। तो ये बड़ा <clears throat> अब क्या बोले इसके बारे में, एग्जाम तो साढ़े अट्ठारह हज़ार रुपये की है सैलरी, और पूछ लेते हैं पता नहीं आईएएस लेवल का। तो देखो इसमें क्या है, नेशनल इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस भाई, ठीक है। अब इसमें क्या क्या पूछ, इसमें क्या क्या पूछेंगे, देखो इसमें किस तरह के सवाल आएंगे। एक तो इसमें राजस्थान से रिलेटेड सवाल ज़्यादा आएंगे, ये बात ध्यान रखना आप, ठीक है। तो इसमें सवाल इस तरीके के आएंगे कि यार रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का चेयरमैन कौन बन गया है, ठीक है, इस तरह के प्रश्न पूछते हैं, ठीक है। इनको बोलते हैं person and places in recent news, ठीक है। पर्सन इन न्यूज़ वाले क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछते हैं कि भाई जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। अभी फोगट है, एक गर्ल है फोगट, हरियाणा की है ना, तो विनेश फोगट नाम है उसका ना। तो विनेश फोगट जी ने भी गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। तो किस देश में जीता है वो, ठीक है, इस तरह के प्रश्न पूछेंगे। यूक्रेन में जीता है, ठीक है। तो जो अभी न्यूज में चल रहे हैं ना, उन प्रश्नों को आपको ढंग से कंपाइलेशन देख लेना है। और बहुत सारी वीडियो चलती है, मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ का, एक जीके टुडे करके वेबसाइट है, वहाँ पे, वहाँ से पढ़ सकते हो, बहुत से लोग पढ़ते हैं वहाँ से। <clears throat> तो ये हो गया आपका। देखो नेशनल इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस में क्या क्या आएगा भाई, वही पर्सन इन न्यूज़, फ्रांस के राष्ट्रपति आए, फ्रांस के राष्ट्रपति कौन है, ये सब कौन है। अभी अफ्रीका की एक, अफ्रीका मूल की पहली महिला है जो world world trade organisation WTO की हेड बनी है, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह के प्रश्न आपको तैयार करने हैं, ठीक है। गेम एंड स्पोर्ट्स से पूछेगा भाई कि यार विंबलडन किसने जीता है भाई इस बार का, और ये रोजर फेडरर ने कितने जीत लिए, ये सब ज़्यादातर ऐसे पूछते हैं, ठीक है। अभी भाई महेश भूपति ने क्या जीत लिया, सानिया नेहवाल ने क्या जीत लिया, कौन से ने क्या जीत लिया, किसने, कौन से टीम ने कौन से स्पोर्ट्स जीते हैं, ठीक है। या ऐसे पूछ लेंगे भाई कि यार ये दलीप ट्रॉफी है, ये कौन सी, कौन से खेल से संबंधित है, ठीक है। और ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं, फुटबॉल से संबंधित कौन सी फुटबॉल दे देगा, अब इससे संबंधित कौन सी ट्रॉफी होती है बताओ, और ठीक है, इस तरह के प्रश्न पूछते हैं, ठीक है। और राजस्थान के स्पोर्ट्स से रिलेटेड भी प्रश्न आते हैं कि राजस्थान के सबसे फेमस एथलीट्स कौन कौन से हैं, ठीक है। तो ठीक है, ये सब पढ़ के जाना आप, राजस्थान से भी और इंडिया से भी जितने भी इम्पोर्टेंट एथलीट्स हैं, ठीक है, चाहे क्रिकेट के हों, चाहे अदर जिम्नास्टिक के हों, चाहे लंबी कूद, रेस, सब जितने भी है ना, आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सारे पढ़ने हैं, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ साइंस के अंदर क्या क्या आता है, ठीक है। साइंस के अंदर पूछ लेगा कि यार N A two C O three होता है ना, उसका जनरल नाम क्या है, ठीक है। N A two C O three क्या होता है, सोडियम कार्बोनेट होता है ना। तो सोडियम कार्बोनेट का जनरल नाम जो हम बातचीत बोलचाल की भाषा में यूज़ करते हैं, तो भाई क्या होता है बताओ। तो N A two C O three का मतलब होता है, <clears throat> N A two C O three होता है भाई कपड़े धोने का सोडा, ठीक है। N A two C O three क्या होता है, कपड़े धोने का सोडा। और दूसरा होता है N A H C O three, वो होता है खाने का सोडा। तो इस तरह के प्रश्न पूछेंगे भाई, सिरके का सूत्र दे दो, C H three C O O H सिरके का सूत्र होता है, ठीक है। ये तरह के, इस तरह के प्रश्न साइंस में पूछते हैं, तो ज़्यादातर ऐसे प्रश्न आएंगे साइंस में। तो, तो आपको ये सब है ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ लेना यार। आ, इसमें इंडियन हिस्ट्री में देखो क्या पूछेंगे। अब इंडियन हिस्ट्री में पूछ लेंगे भाई महात्मा गांधी ने जो है दांडी यात्रा कब स्टार्ट करी थी, ठीक है, और ये सत्याग्रह कब हुआ था, कांग्रेस के सूरत अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था, ठीक है, या श्रीमती एनी बेसेंट ने या एओ ह्यूम ने कांग्रेस की स्थापना कब करी थी। इस तरह के प्रश्न काफ़ी पूछते हैं, ठीक है, इंडियन हिस्ट्री में। तो यार ये है ना इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल थी ना, जो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन बोलते हैं जिसको, उससे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना यार वो देख लेना आप, यूट्यूब पे मिल जाएंगे आपको, कहीं से मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन आ, मैं ये बोलूँगा कि जो एनसीईआरटी, जो राजस्थान बोर्ड की किताबें आती है ना हिस्ट्री की, उसके पीछे के सारे प्रश्न सॉल्व कर लो आप, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। छठी सातवीं आठवीं जहाँ से भी स्टार्ट होती है हिस्ट्री उनकी, तो एट्थ नाइन्थ टेंथ तो कम से कम ऐसे करो, राजस्थान बोर्ड की एट्थ नाइन्थ टेंथ की किताबें उठाओ, उनके पीछे जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है ना जितने भी, सबको कर दो, तो हो सकता है चांस है कि उसमें से एक दो फंस जाएंगे, ठीक है। General Knowledge में आप कभी भी हंड्रेड में से हंड्रेड नंबर नहीं ला सकते, और राजस्थान की जीके बहुत ही, मतलब क्या बोलूँ मैं, टफ आती है, ठीक है। राजस्थान की जीके में आपको होश ही नहीं होगा कि क्या पूछ लिया, तो आप इसमें सौ में से सौ लाने की कोशिश करना भी मत, ठीक है। नहीं तो इस, इस सेक्शन में ना आप पूरा साल भी पढ़ लो ना तो भी गारंटी नहीं ले सकते कि पूरे में से पूरे नंबर आ जाओगे। आपके पास केवल दो महीने तैयारी करने के लिए, दो से तीन महीने, ठीक है। तो आप इतना टाइम नहीं लगा सकते इनमें, ठीक है। तो General Knowledge यार ज़्यादा से ज़्यादा ना परीक्षा से पहले है ना दस दिन पहले से पढ़ना स्टार्ट करना। और अभी क्या करो, करंट अफेयर्स दस दिन पहले पढ़ना परीक्षा से। अभी आप पढ़ लो यार सिविक्स, ठीक है, पॉलिटी वगैरह पढ़ लो, इंडियन पॉलिटी वगैरह पढ़ लो। पॉलिटी में ऐसे पूछेंगे प्रश्न, मैं आपको बताता हूँ, जैसे <clears throat> पॉलिटी में किस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे गया, <clears throat> मैंने एक खोल रखा है, एक <clears throat> मैं एक बुक पढ़ रहा हूँ ऑनलाइन, ठीक है। तो एक मैं R S M S S B J E का एक प्रैक्टिस सेट दिखाता हूँ, उसमें राजस्थान से संबंधित क्वेश्चन दिखाता हूँ। देखो कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, ऐसे प्रश्न। ये मॉक टेस्ट है, अगर आप चाहोगे तो मैं इसका भी एक वीडियो बना दूंगा ना, मुझे बता देना आप कमेंट सेक्शन में कि इसका वीडियो बनाना है क्या। राजस्थान सूचना आयोग का गठन कब हुआ था, ठीक है, ऐसे ऐसे प्रश्न आते हैं। पिछली बार मुझे याद है एक प्रश्न आया था, राजस्थान राज्य परिवहन निगम है ना, जो हमारा ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, ट्रांसपोर्ट जो गाड़ियाँ चलती है राजस्थान परिवहन पथ की, उसका कब हुआ था, आप उसका फाउंडेशन कब हुआ था, मतलब वो कब उसकी स्थापना हुई थी। तो भाई उसकी स्थापना हुई थी एक अक्टूबर उन्नीस सौ चौंसठ। और ये क्वेश्चन मुझे नहीं आता था क्योंकि यार बहुत सी चीज़ें हैं, बहुत कब की पता नहीं कहाँ का स्थापना हुई है, कब कब हुई है। तो आप मेन मेन है ना, जितने भी आयोग है, जितने भी संस्थाएं हैं राजस्थान की इंपॉर्टेंट, परिवहन हो गया, ऊर्जा विभाग हो गया। अब मैं आपको एक ऐसा क्वेश्चन पूछूंगा जो इसमें 99% को आपको पता नहीं है और आप इसकी एग्जाम दे रहे हैं। मैं आपको ये पूछूं कि भाई राजस्थान RVUNL की एग्जाम दे रहे हो ना आप, JVVNL की, तो भाई RVUNL की स्थापना कब हुई थी? तो अब ये 99% को पता नहीं होगा, और अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता तो बहुत दिक्कत की बात है। अभी ये प्रश्न अगर एग्जाम में आ जाए ना तो दिक्कत में आ जाएंगे सब। तो भाई तैयारी इस तरह करनी है कि जिस विभाग की एग्जाम है ना यार, एटलीस्ट उसके बारे में तो ढंग से पढ़ के जाओ। विद्युत विभाग की एग्जाम देने जा रहे हो तो भाई ये आपको पता होना चाहिए विद्युत विभाग से रिलेटेड भारत सरकार की कौन सी योजनाएं चल रही है वर्तमान में, राजस्थान सरकार की कौन सी योजनाएं चल रही है, ये सब आपको पता होना चाहिए। और किस किस आयोग का गठन कब हुआ है, जैसे इसका आंसर है बी भाई, अट्ठारह अप्रैल 2006 को राजस्थान सूचना आयोग का गठन हुआ था, ठीक है। अब इसमें जैसे मैं पूछूं मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना राजस्थान में कब लागू की गई थी, तो भाई ये महात्मा गांधी के जन्म दिवस पे 2 अक्टूबर 2011 को लागू की गई थी, ठीक है, फर्स्ट टाइम, ठीक है। इसके बाद भाई साहब राजस्थान में गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत से ऊर्जा सृजन करने के लिए नोडल एजेंसी है, तो भाई वो जो इसको बोलते हैं R R R R A corporation limited, ठीक है, आर आर ई कॉर्पोरेशन लिमिटेड बोलते हैं, Rajasthan renewable energy corporation limited, इसका आंसर ये हो जाएगा। राजस्थान में कितने जिला उद्योग केंद्र कार्यरत है, तो भाई छत्तीस कार्यरत है। अब ये विज्ञान और प्रौद्योगिकी पार्क कहाँ का है, तो भाई जयपुर, नवलगढ़ और झालरापाटन तीन जगह है भाई ये। तो ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब देखो पॉलिटी में कैसे क्वेश्चन पूछते हैं भाई, राज्यपाल से संबंधित क्वेश्चन पूछ सकते हैं, राज्यपाल पद पर नियुक्त होने के लिए योग्यता किस अनुच्छेद में है, ठीक है, राज्यपाल की पदावधि कौन सी, पदावधि के संबंध में कौन सा कथन गलत है, ये सब ये सब क्वेश्चन है ना आपको अच्छे से पढ़ने पड़े पड़ेंगे। राजस्थान की पहली महिला राज्यपाल कौन रही है, तो मैंने आपको बता दिया जीके के प्रश्न किस तरह आते हैं, ठीक है। तो जीके के प्रश्न, अब जैसे मैं आपको दो तीन क्वेश्चन पूछता हूँ, RVUNL की स्थापना कब हुई थी, तो भाई ये इसका आंसर तो क्या हो जाएगा दो हज़ार, भाई साहब दो हज़ार दो में इसकी स्थापना हुई थी। ऊर्जा योजना क्या है, जैसे ऊर्जा योजना के लिए एक ऐप निकाला है रा, राजस्थान सरकार ने, ठीक है, और उसके उसके बारे में राजस्थान पत्रिका में एक न्यूज़ भी आई थी, तो ठीक है, अगर आप अखबार पढ़ रहे हो ना तो यार इस तरह पढ़ा करो कि कौन सा ऐप लॉन्च हुआ है राजस्थान सरकार द्वारा, कौन सी न्यूज़ आई है, ये सब पढ़ा करो, ठीक है। तो ऊर्जा योजना अगर मैं बताऊं, देखो राजस्थान पत्रिका में कटिंग आई थी, ये देखो, ये भाई ये है तो भाई विद्युत मंत्रालय भारत सरकार ऊर्जा मित्र, ठीक है। तो ये ऊर्जा मित्र की ये, अब इसके अंदर देखो इसका काम क्या है भाई, एकीकृत विद्युत कटौती नियंत्रण इकोसिस्टम भाई। इसके अंदर क्या होगा, हमारे क्या लाइट चली जाती है, ठीक है, लाइट चली जाती है तो यार हम बिजली विभाग में फ़ोन मिलाते हैं भाई लाइट कब आएगी, ठीक है। तो हमें परेशानी होती है इन सब पूछने में, ये सब करने में, इंक्वायरी करने में दिक्कत होती है। तो भाई सरकार ने सीधा सा नियम एक ऐप ही बना दिया कि भाई इस एरिया में कितने से कितने बजे लाइट जाएगी, तो वो पहले बता देंगे उस ऐप में, ठीक है। तो क्या है, इससे यूज़र्स को कितनी आसानी हो जाएगी, पहले पता चल जाएगा भाई अगर लाइट कटेगी तो कब से कब कटेगी। तो भाई इस ऐप का नाम है ये ऊर्जा मित्र ऐप है, ठीक है। तो अब क्वेश्चन आ सकता है आपके पेपर में, भाई ऊर्जा मित्र ऐप है ना, उसका कार्य क्या है, तो भाई ये रट लेना, एक तो एकीकृत विद्युत कटौती नियंत्रण इकोसिस्टम ये है ना, ये लाइन रट लेना आप, ठीक है। अब देखो ये राजस्थान पत्रिका में है ये, ठीक है। तो यार पत्रिका में ये जब पढ़ो ना राजस्थान पत्रिका वगैरह, इस तरह की न्यूज़ पढ़ा करो, ठीक है, कि यार राजस्थान सरकार ने कौन कौन से ऐप लॉन्च करे हैं, कौन कौन सी चीज़ें योजनाएं नहीं लॉन्च करी है, किस योजना में किस तरह का लाभ दिया जा रहा है, इस तरह के प्रश्न आपको पढ़ने हैं भाई। जीके में नहीं तो अनंत जीके आप कितनी पढ़ लो, आपको समझ ही नहीं आएगा कि फिर क्या करना है क्या नहीं करना, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया जीके का पार्ट, ठीक है। ओके, अब हम चलते हैं, जीके आपकी कंप्लीट हो गई, ठीक है, मैंने बता दिया आपको। मैं अगर जीके का भी एक ट्राई करूंगा कि यार ये जैसे राजस्थान जीके है ना, इसका पोर्शन मैं पेपर है मेरे पास, मॉक टेस्ट पेपर पड़े हैं, मैं वो सारे पेपर आपको करा दूं, ठीक है, मेरी कोशिश रहेगी। लेकिन आ, अगर लोग बोलेंगे तो ही कराऊंगा, मेरे पास क्या टाइम कम है, तो मुझे और चीज़ें भी करानी है, तो पहले वो करा रहा हूँ मैं, कंप्यूटर की चीज़ें करा रहा हूँ पहले, ठीक है। तो मैंने डेटाबेस का भी एक वीडियो बना रखा है और मैंने बहुत मेहनत करी है यार, उसको ज़रूर देखना, मैं अपलोड कर दूंगा। तो तीन चार घंटे मैंने बैठ के ढंग से उसको क्वेश्चन बनाए हैं और क्या क्या क्वेश्चन आ सकते हैं ना। तो यार थोड़ा यार रेस्पॉन्स अच्छा दो, थोड़ा यार इसको शेयर वेयर करो यार, थोड़ा मोटिवेशन मिले। इतनी अच्छी वीडियो बना रहा हूँ और फिर भी कोई यार मतलब ज़्यादा वो आता नहीं है, व्यू नहीं आते यार, पचास पचास व्यू आते हैं, तो अच्छा नहीं लगता ऐसे, ठीक है। अब हम आते हैं हिंदी पे। Hindi General में देखो यार क्या होता है, हिंदी इंग्लिश के बारे में बहुत से लोग पूछ रहे हैं कि यार हिंदी कहाँ से पढ़े। तो यार इसका सिंपल सा आंसर है भाई, हिंदी कहाँ से पढ़ोगे, कौन राजस्थान सरकार एग्जाम ले रही है तो भाई राजस्थान बोर्ड की देखो यार दे रखा है, फिर भी क्लास टेंथ लेवल की, भाई क्लास टेंथ लेवल पूछ रहे हैं तो भाई नौवीं दसवीं क्लास की ग्रामर पढ़ लो, और क्लास टेंथ लेवल इसमें दे रखा है नौवीं दसवीं क्लास की पढ़ लो। अगर आपको उनके आंसर्स देखने तो यार इतनी वेबसाइट्स है ना, आराम से दिखाता हूँ मैं आपको, देखो पचासों वेबसाइट्स, सीधा सर्च करो यहाँ पे भाई राजस्थान हिंदी व्याकरण क्लास टेंथ, ठीक है, ये डाल दिया मैंने भाई, दो दो तीन वेबसाइट खुल गई। देखो ये अच्छी वेबसाइट है R B S C solution dot com, ये देखो मैंने ये वेबसाइट खोली। अब देखो हिंदी के लिए खोल रखी है मैंने, ठीक है। हिंदी में पदखंड गदखंड इनसे हमें मतलब नहीं है। देखो सबसे ज़्यादा हिंदी में इंपॉर्टेंट, हिंदी और इंग्लिश दोनों में सबसे ज़्यादा प्रश्न किससे पूछे जाएंगे भाई साहब, पैसेज से, गद्यांश से।
तो भैया आप प्रैक्टिस कर लो एक तो अपठित गद्यांश की, ठीक है, और थोड़े टफ वाले करना ना, इसके तो सारे कर लेना, क्लास टेंथ के और क्लास नाइन्थ के सारे अपठित गद्यांश अच्छे से कर लेना। बाकी आप इंटरनेट पे जाओ यार, हिंदी के ना अच्छे अच्छे गद्यांशों की प्रैक्टिस कर लो, इंटरनेट पे सब अवेलेबल है यार, फ्री में, कोई दिक्कत नहीं, कोई किताब खरीदने की जरूरत नहीं है, सब कुछ इंटरनेट से हो जाएगा आपका। फिर भी अगर आपको किताब करनी है ना तो यार अपने भाई बहनों की दसवीं क्लास की, नौवीं क्लास की ग्रामर की किताब उठाओ और पढ़ लो, बहुत है। और आपने अभी तक पटवारी वटवारी किसी की तैयारी करी होगी तो यार उसमें हिंदी की टॉपिक में बता देता हूँ क्या क्या पढ़ना है। पहली चीज़ तो पढ़ना है गद्यांश, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा प्रश्न गद्यांश से आएंगे। दूसरी चीज़ है विलोम शब्द, ठीक है। तीसरी चीज़ आएगी भाई साहब वाक्य शुद्धि। चौथी चीज़ आएगी भाई साहब एरर डिटेक्शन, ठीक है। एरर डिटेक्शन जैसे एक वाक्य के चार टुकड़े कर दिए, बताओ कौन सा टुकड़ा सही है। अंग्रेजी में आते हैं ना एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन, वैसे ही इसमें आएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें करनी होती है, ठीक है। तो जैसे मैं अपठित गद्यांश खोल लूँ, मैंने ये खोल रखा है, ठीक है, ये अपठित गद्यांश का मैंने खोल दिया। अच्छा ये अपठित गद्यांश का नहीं, सॉरी, इधर मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, ये मैंने लिंक ओपन कर लिया, ठीक है। अब देखो अपठित गद्यांश में यहाँ आओ आप, ठीक है, ये देखो, अब ये जैसे मैं ये गद्यांश पढ़ना स्टार्ट करता हूँ भाई, भारतवर्ष सदा कानून को धर्म के रूप में देखता आ रहा है और ये सब ये सब, ठीक है। अब इसमें आपको क्या करना है भाई, ये ठीक है, ये हो गया, ये आपको इतना सा गद्यांश आएगा बस। अब आपको इसके आंसर्स देने होते हैं, इसी तरह के प्रश्न वहां पे आएंगे। गद्यांश को उचित शीर्षक ये सब पूछ लेगा, ये सब, और ये सब नहीं पूछेगा तो देखो इसमें से कैसे प्रश्न बनते हैं भाई। आपको कोई शब्द दे देगा भाई साहब कि ये बताओ आध्यात्मिकता, सच्चाई है भाई, सच्चाई के अब बता दो आप, विलोम शब्द बता दो, ठीक है, इस तरह का कुछ पूछ लेगा। इतना ईजी नहीं पूछेगा, थोड़ा सा टफ पूछेगा, लेकिन इसी तरह के प्रश्न पूछते हैं भाई। सम्मान में ये देखो सम उपसर्ग लगाया है तो अपमान का ये बनता है, ठीक है, ये इस इस तरह के प्रश्न पूछेगा। और इसमें देखो आप यहाँ पे आंसर्स भी दे रखे हैं, ठीक है, ये देखो ये तो प्रश्न है और भाई यही उत्तर है, तो भाई इस वेबसाइट पे जाओ, आराम से तैयारी करो, कोई दिक्कत ही नहीं है। ऐसे ही नाइन्थ क्लास की है बुक, ये नाइन्थ क्लास बुक उठा लो, यहाँ पे देखो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे अपठित गद्यांश, पठित गद्यांश, ठीक है। और यहाँ पे देखो क्या क्या टॉपिक मैंने बताए थे, एक तो गद्यांश, दूसरा टॉपिक आपको करना है विलोम शब्द, तीसरा वाक्य शुद्धि, और चौथा है वो एरर डिटेक्शन वाला जो इसमें आता है, ठीक है। अब और जो कुछ आ सकते हैं जैसे पर्यायवाची शब्द भी पूछ लेते हैं कभी कभी, ठीक है। अब जैसे पूछ लेगा कि यार अधिकांश शब्द का यूज कहाँ करना चाहिए, सेंटेंस दे देगा भाई इसमें अधिकांश का यूज करे, अधिकतर का यूज करे, किसका यूज करे, इस तरह के प्रश्न पूछ लेगा। तो इस तरह के प्रश्न है ना, आप सबसे बेसिक किताब है ना जो राजस्थान बोर्ड की, जैसे नाइन टेंथ की, इनसे तैयार करो तो क्या है, इससे क्या है, इससे आसानी होती है। वो एग्जामिनर है ना इसी तरह के प्रश्न पूछता है। अब जैसे मैं हिंदी नाइन्थ की है ना व्याकरण बता रहा हूँ, इसमें पर्यायवाची शब्द ये दे रखे हैं नाइन्थ क्लास के, अब ये पढ़ लो, मैं गारंटी दे रहा हूँ भाई इसमें से बाहर नहीं आएगा। राजस्थान बोर्ड के नाइन्थ क्लास की किताब है ना, इसमें देखो कितने दे रखे हैं आपको, ये आपके दे रखे पर्यायवाची शब्द, ठीक है, पर्यायवाची शब्द ये देखो इतने दे रखे हैं, ये पढ़ लो ना, बस इसी में आपके नहीं आ पा रहे, कोई दिक्कत नहीं, इससे बाहर नहीं आएगा। और जो आएगा ना वो ईजी आएगा, टफ नहीं आता।
मैं, मैंने पाँच मिनट भी पढ़ाई नहीं करी थी हिंदी की, ठीक है, जब मैं एग्जाम देने गया था 2018 का, मेरा बहुत अच्छा पेपर हुआ था। हिंदी और इंग्लिश मैंने सारे क्वेश्चन करे थे, कोई नहीं छोड़ा। ईजी पेपर आता है, कोई दिक्कत नहीं है। टफ आता है एक तो Mathematics का भाई, क्योंकि वो बिल्कुल नहीं आती। तो ट्वेल्थ क्लास की Mathematics ये है टफ पेपर, उसको आपको ढंग से करके जाना है। दूसरा आता है जीके का, भाई उसमें भी हवा ही नहीं लगती। ऐसे ऐसे प्रश्न आए थे, पता ही नहीं चला, पता नहीं एक, एक पूछा था पता नहीं कौन सा पावर स्टेशन कहाँ पे स्थित है, अब वो कभी नाम ही नहीं सुना, जोधपुर में स्थित था उसका शायद आंसर ऐसा कुछ था, पर वो बहुत अजीब से क्वेश्चन पूछते हैं। अगर आपको करंट अफेयर्स नहीं पढ़ाना आपने तो मुश्किल हो जाएगा करना, ठीक है। तो ये हो गया आपका हिंदी वाला पार्ट, ठीक है। अब मैं आता हूँ लास्ट पार्ट जो हमारा बच्चा है इंग्लिश का, ठीक है। इंग्लिश में भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ भाई साहब पैसेज है, गद्यांश। पैसेज आपको ढंग से करके जाना है, पैसेज प्रैक्टिस कर लो नाइन टेंथ क्लास की इंग्लिश ग्रामर राजस्थान बोर्ड की, फ्री में यार डाउनलोड कर लो सीधा, आपको मिल जाएगी। राजस्थान बोर्ड की वेबसाइट पे जाओ, वहाँ से डाउनलोड कर लो नाइन टू टेंथ क्लास की ग्रामर की किताब, यार इतना सा तो कर ही सकते हो, ठीक है। अब दूसरा टॉपिक जो सबसे इंपॉर्टेंट इंग्लिश में आता है वो आता है वोकेबलरी, ठीक है। जैसे मैं पूछ लिया भाई साहब डिसगस्टिंग, ठीक है, डिसगस्टिंग का बताओ सिनोनिम बताओ, ठीक है। डिसगस्टिंग मतलब गंदा, इस तरह का, इसका सिनोनिम बता दो, ठीक, ठीक है। तो जैसे पूछ लिया मैं भाई साहब पिटी होता है, पिटी मतलब बहुत ही दयालु टाइप का, ठीक है। आ, तो ऐसे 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 प्रश्न आते हैं, ठीक है। जैसे और, और भी ऐसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो अब इन वोकेबलरी को आपको किस तरह तैयार करना है, आप देखो बहुत सी वेबसाइट्स हैं, आप जा सकते हो। अड्डा टू फोर सेवन है, बैंकिंग अड्डा, आई बी पी एस की वोकेबलरी यार ज़्यादा प्रेफर करना, क्योंकि आई बी पी एस एग्जाम दे रहा है तो वो वोकेबलरी भी ऐसी देगा। देखो इंग्लिश में सबसे टफ पार्ट जो आ सकता है ना, एरर डिटेक्शन है ना, वो थोड़ा टफ आता है। तो आई बी पी एस किस तरह का एरर डिटेक्शन पूछते हैं ना, तो बैंक के है ना पेपर उठाना पुराने साल के और उसके सारे क्वेश्चन कर लेना जितने भी आए हैं ना आज तक। ज़्यादा से ज़्यादा कितने पूछोगे यार, पाँच सौ छः सौ क्वेश्चन होंगे ये सारे मिला के, वो कर लो, आपका इंग्लिश निकल जाएगा, कहीं नहीं रुकेगा, ठीक है। तो यार मैंने इसका डिटेल आपको बता दिया है, ये मैंने आपको डिटेल बता दिया कि आप किस किस तरह से पढ़ सकते हो, ठीक है। तो यार मेहनत तो अब आपको करनी पड़ेगी, इतना तो करना ही पड़ेगा, हाँ, इसके अलावा काम नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये देखो वाक्य अशुद्धि शोधन, ये हिंदी का बता रहा था ना ये, ठीक है। ये सब यूट्यूब से देख लेना यार, बहुत सारी वीडियोस पड़ी है, इतना कोई टफ है नहीं। तो ठीक है दोस्तों यार मैंने इतना कुछ बता दिया। हाँ जीके का मैं पार्ट आपको बताना भूल गया, ये जीके टुडे वेबसाइट है ना, ये देख लो, ये देख लो, GK current affairs and general studies, ठीक है। एक वेबसाइट यार ये आईबीपीएस गाइड आती है, ठीक है, ये आईबीपीएस से रिलेटेड जो भी जीके होता है ना, बैंकिंग से रिलेटेड, तो उसमें उसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो दे देती है, ठीक है। तो एक दो वेबसाइट से यार इनको फॉलो कर लो। और जीके में यार उम्मीद मत रखना, आप हो सकता है सब कुछ पढ़ के जाओ और एक भी क्वेश्चन आपको ना आए, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। तो जीके से ज़्यादा उम्मीद मत लगाओ, ज़्यादा आप मेहनत करो मैथ में, इंग्लिश हिंदी में और रीजनिंग में, ठीक है। इनमें आप जितना खींच सकते हो खींच लो। अगर अस्सी में से आप साठ भी खींच लेते हो ना, तो भी आपके चांस है कि आप कट ऑफ के आसपास आ जाओगे, ठीक है।
लेकिन अगर आपको, क्योंकि यार कंप्यूटर में है ना, कंप्यूटर तो कोर्स अथा है, उन्होंने लिख रखा है भाई ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, ठीक है। अब ऑपरेटिंग सिस्टम इतना बड़ा है ना, पूरी ज़िंदगी निकल जाएगी पढ़ते पढ़ते तो भी ख़त्म नहीं होगा। तो यार कोर्स क्या है उन्होंने डिफाइन नहीं कर रखा भाई ऑपरेटिंग सिस्टम में क्या पूछोगे भाई, लिनक्स पूछोगे, विंडोज़ पूछोगे, किस आविष्कार पूछोगे, या फिर ये पूछोगे भाई कि ऑपरेटिंग सिस्टम के डिफरेंट पार्ट्स के अंदर भी क्या क्या होता है। क्योंकि ऐसे पूछने लग गए तो भाई फिर तो हो गया अपना काम, फिर तो नहीं पढ़ सकते इतना। तो इसलिए आपको ये पार्ट भी ढंग से पढ़ना है, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो यार पूछ लेना, मैं आपको गाइड करता रहूँगा आगे। और मैं आज डी बी एम एस का एक है ना वीडियो, वो भी अपलोड कर दूंगा, ठीक है। तो यार इसके साथ इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।